बचे हुए बहुत कम महीने ca foundation एग्जाम्स में, और हमारे पास सिर्फ चार सब्जेक्ट्स तो है नहीं। अगर हम बाइफर्केट करें तो हमारे पास L R, B C R, B C K की भी इक्विवेलेंट टेंशन चलती रहती है। तो कुछ दिन पहले से ही यूट्यूब पे इनफैक्ट हमारे लाइव बैच के सेशंस में बच्चों की रिक्वेस्ट आनी शुरू हो गई कि कोई एक ऐसा तरीका बताइए कि हम इस टेंशन से उभर करके uh, एक ऐसी प्लानिंग कर पाए कि समय पे सिलेबस तो कंप्लीट ही हो, साथ में रिविजन और टेस्ट के भी प्रोविजन बनते हुए चले। तो ये वीडियो कंप्लीटली उसी पे एक एडवाइस है, बाकी कोई ऐसा स्ट्रैटेजी नहीं बता रही होगी इस दिन ये इस दिन वो वो पॉसिबल नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि जब एक साथ बहुत सारी चीजें हैं तो मल्टीटास्किंग को कैसे अवॉइड कर सकते हो आप, तो वीक डे और वीक एंड की एक स्ट्रैटेजी आपको बताती हूँ। बात करते हैं कि कैसे चीजों को संभालें। As someone who has been through that stage of handling many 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 subjects, final में तो और ज्यादा हो जाता है, टाइम उतना ही रहता है। तो देखो जी, आ, मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हें क्लियरली अपने वीक डेज को और वीकेंड को सब्जेक्ट वाइज बाइफर्केट करना पड़ेगा, करना ही पड़ेगा, बिल्कुल करना पड़ेगा। और नंबर टू जो तुम नहीं कर रहे हो और जो तुमको अगेन करना होगा वो ये कि तुम्हें रात में सोने से पहले पता हो कि अगले दिन मेरे टारगेट क्या है अचीव करने के। जब टारगेट ही नहीं है, आइटनरीज ही नहीं है, पता ही नहीं है कहाँ जाना है, ये दो गलतियां मेजर है जो तुम कर रहे होगे। बताना हाँ या ना, तुम अभी ये गलती कर रहे हो या फिर नहीं। ठीक है जी, तो पकड़ लो तुम अपने मेन तीन सब्जेक्ट्स को। मेरे हिसाब से अकाउंट्स मेन सब्जेक्ट, मेरे हिसाब से law is a main subject, मेरे हिसाब से mathematics is a major main subject, maths not stats and L R. Okay, अब आप Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, which are the week days, उसमें आप देखो कि आप कितना आउटपुट निकालते हो, फोकस्ड आउटपुट। कोई बच्चा पंद्रह घंटे पढ़ रहा है, लेके बैठा हुआ है किताब, लेकिन दिमाग उसका कहीं और है। कोई बच्चा सात घंटे पढ़ रहा है, लेकिन जब पढ़ रहा है फोकस होकर के पढ़ रहा है, तो उसका उतना ही आउटपुट इक्विवेलेंट निकल गया, उससे ज़्यादा निकल गया। तो पहले खुद देखो कि कितना टाइम लगा रहे हो। अब जनरली होता क्या है कि लेक्चर जब होते हैं, अब देखो लाइव क्लासेस का एक फ़ायदा होता है कि लाइव में टीचर पढ़ा रहा है तो पढ़ना ही पड़ेगा, वरना कुछ मनचले बच्चे होते हैं जो कि लेक्चर में दो घंटे के लेक्चर को दस घंटे में कंप्लीट करते हैं, राइट। तो आपके लिए लाइव बना हुआ है। एनीवे, अब आपने देखना है कि इस पांच दिन में मंडे टू फ्राइडे में इन तीन सब्जेक्ट में आप कितना आउटपुट निकाल सकते हो। अगर आप दस घंटे पढ़ते हो या फिर आप बारह घंटे पढ़ते हो तो बारह divided by three is four hours. तो तुम एकदम सिंपल प्लेन, कोई टेंशन ही नहीं है। तुमने क्या करना है वो ये कि twelve divide by three subjects is equal to four hours each. बिना कुछ सोचे बिना कुछ समझे अपने आवर्स निकाल लो। अकाउंट्स, लॉ, मैथ्स को चार घंटे पढ़ना है ईच, चार घंटे ईच। बहुत सिंपल स्ट्रैटेजी है यार। उसमें तुम चार घंटे में मैं क्या करूं, उसमें तुम दो घंटे लेक्चर करो, दो घंटे प्रैक्टिस करो, तुम तीन घंटे लेक्चर करो, एक घंटे प्रैक्टिस करो, तुम एक घंटे लेक्चर करो, तुम तीन घंटे प्रैक्टिस करो, रिविजन नोट्स बनाओ। That depends कि तुम अभी सिलेबस कितना कंप्लीट करो कितना नहीं। तो ये बिल्कुल बेसिक है, बिल्कुल क्लियर कट चीज है। अब इकोनॉमिक्स बचा अपना, स्टैट्स एल आर बचा, उधर बी सी के बचा, उधर बी सी आर बचा। तो मैं क्लियरली बच्चों को बोलती हूँ कि जिस दिन तुम्हारा लॉ सफिशिएंटली कंट्रोल में आ जाएगा तब बी सी आर स्टार्ट करना। अभी से बी सी आर स्टार्ट करना बहुत ज्यादा रेलेवेंट नहीं है। सिमिलरली बी सी आर आप हटा सकते हैं, लॉजिकल रीजनिंग मुझे नहीं पता कि कितना ज़्यादा टफ है, कितना ज़्यादा टफ नहीं है, तो for the time being logical reasoning को भी थोड़ा साइड करते हैं अभी at least one and half months के लिए। तो हम आ चुके हैं वीकेंड पे, बहुत लंबा वीडियो नहीं है, बहुत ही crystal clear to the point बात है और जल्दी खत्म हो जाएगी। वीकेंड पे अब आप देखो कि यार एक दिन मुझे मस्ती करनी है या व्हाटसोएवर, आधे दिन मस्ती करनी है, उस दिन मत पढ़ो, थोड़ा देर टेंशन से फ्री रहो, माइंड को फ्री रखो ना। तो Saturday and half of Sunday को तुम क्या कर सकते हो, तुमने मेन सब्जेक्ट टच ही नहीं किए, बिल्कुल टच ही नहीं करने हैं। तो अपने पास बचा इकोनॉमिक्स जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, उसकी हम लोगों ने फ्रेश रिकॉर्डिंग दे रखी है, मजा आ जाएगा पढ़ने में, और डाउट फोरम भी है। तो इकोनॉमिक्स है, इकोनॉमिक्स के बाद आपका उधर स्टैटिस्टिक्स है, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये बी कैटेगरी के इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं। Then uh, हम बात कर लेते हैं बीसीके की। बीसीके भी लेंदी है कंपेयर टू बीसीआर, और जिसको मन कर रहा है कि यार मुझे बीसीआर में इंटरेस्ट आ रहा है, एलआर में इंटरेस्ट आ रहा है, उसको भी आप पकड़ लो। तो वीकेंड वीकेंड पे आप लंबे लंबे चंक्स निकालो, मैं तो कह रही हूँ छः छः घंटे के चंक्स निकालो और कंप्लीट करो, ये कम ज़्यादा भी हो सकता है, राइट right? तो just divide things into weekdays into weekends, weekdays into weekends. आठ चीज़ों को एक साथ मत लो, तुमने आठ सब्जेक्ट्स में से सिर्फ तीन चूज किए और उनको वीकडेज में पूरा टाइम दिया, चार घंटे ईच, फोर फाइव twenty, twenty hours of focused study, बहुत मजा आ जाएगा, राइट right? तो I think इतना ही मुझे कहना था। कैसी लगा, कैसा लगा प्लान, प्लीज कमेंट सेक्शन में बताना। आप लोग बताते हो तो ही हम भी इंप्रूवमेंट्स करते हैं, हमें भी कुछ नए आइडियाज मिलते हैं, and that's all about it. मुझसे पढ़ना चाहते हो तो मेरी वेबसाइट पे विजिट करना, हम बहुत ही कम प्राइस पे, मुझे ऐसा लगता है कि हम नॉमिनल प्राइस पे आपको काफी सारे फीचर्स देते हैं आपके एग्जाम तक, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में guys, bye bye, take care.